तो हेलो छात्रों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। यहाँ पे मैं लेकर आ चुका हूँ कक्षा बारहवीं हिंदी अनिवार्य अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22। बिल्कुल जी हाँ बच्चों, आपका समय यहाँ पे आपका दो घंटा 45 मिनट होने वाला है, साथ में पूर्णांक आपका 48 नंबर का। तो यह आपका पेपर है, जिस जिले में पेपर नहीं हुआ है तो बच्चों इसे पूरा का पूरा रट लो, आपके 48 में से 48 नंबर आएंगे, एक भी नंबर आपका जाने वाला नहीं है। तो जो बच्चे जिन जिलों में आपका पेपर नहीं हुआ है तो जल्दी से हर एक क्वेश्चन आपको रटना है। तो देखो यहाँ पे आपके सारे के सारे प्रश्न हैं आपके 32 नंबर के क्वेश्चन। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को दिल से लाइक करना है, साथ में चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल यहाँ से जाना नहीं है, ठीक है। क्योंकि यदि आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो आपको ये वीडियो मेरे चैनल से आपको तुक्के मिलेंगे, वो भी स्क्रॉल करते हुए। तो जल्दी से क्या करेंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो चलो यहाँ पे आपका पढ़ना है, देखो आपका ये पेपर है और यहाँ पे आपको सभी क्वेश्चन करना आपको अनिवार्य है। आपको यहाँ पे पहला गद्यांश दिया है, क्या दिया है बच्चों, आपको इसमें अपठित गद्यांश दिया है। ये क्वेश्चन आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद आपको सिंपल सा आंसर करना है। बच्चों यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या लिखा है, पहला देख लीजिए। यहाँ पे किसी रुचियों और भावनाओं की उपेक्षा की जाती है, पुरुष की, संत की, नारी की या फिर कवि की। तो जैसे आप इसे पढ़ेंगे तो बच्चों आपको इसमें नारी की परिस्थिति के बारे में लिखा गया है, इसलिए इसका सही आंसर आपका यहाँ पे नारी की होगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन, पुरुष को अपने सुख के साथ किसका ध्यान रखना चाहिए? तो आपको इसमें देखोगे आप तो यहाँ पे आपको पत्नी के बारे में बताया गया है, तो आपका राइट आंसर डी नंबर होगा, है ना। अब चलो यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या दिया क्वेश्चन में, सुखी वैवाहिक जीवन की पत्नी और पति को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तो आप इसे पढ़ लीजिए, यहाँ पे एक दूसरे की भावनाओं का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। आपका ये राइट आंसर होगा। ये पैराग्राफ पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, सारे क्वेश्चन के आंसर आपको इसी में मिल जाएंगे। और आपको यहाँ पे लास्ट में आपको हरिवंश राय बच्चन की आपको रचना है कि नहीं है, ठीक है, कौन सा है, मधुबाला है, आत्मजयी है, एकांत। तो आप जानते हैं मधुशाला इनका एक रचना का नाम तो है, आप ये जानते हैं, ठीक है। लेकिन पूछे भाई इसमें से कौन सा नहीं है, तो जल्दी से कमेंट करिए और आंसर बता दीजिए, ठीक है। इसके बाद देखो पांचवा क्वेश्चन, आलोक धनवा का जन्म कब हुआ, आंसर ये बताना है आपको। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छह में कविता के बहाने कविता कुंवर नारायण के किस काव्य संग्रह से लिया गया है, ये क्वेश्चन आपका दिया है। क्वेश्चन नंबर सात में महादेवी वर्मा का प्रमुख कवित्री थी, किसकी थी? तो आप जानते हैं महादेवी वर्मा छायावाद की कवित्री थी। आप एक सूत्र याद कर लीजिएगा, क्या कर लीजिएगा, आपको इसमें याद करना है बच्चों, आपको मैं बताता हूं।
आठ चार सौ चार सौ चार सौ, जी हाँ याद कर लीजिए व्हाट्सअप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का, आपके हर डाउट हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत वीडियो सॉल्यूशन, वो भी आपके सीधा व्हाट्सअप पर। बस आपको अपने फोन में डाउटनट का आठ चार सौ चार सौ चार सौ व्हाट्सअप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए। फिर जो भी आपका डाउट है वो सवाल के आपको फोटो खींचना है, उसे क्रॉप करना है और पाँच सेकंड में उसका आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। क्लास छह से बारह I I T, J double E, NEET, C B S E boards और सभी स्टेट के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर अपना सवाल व्हाट्सअप कीजिए और अपने सभी डाउट को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
तो वो आपका वर्ड है यहाँ पे जसुमनी। क्या याद करेंगे बच्चों, आप यहाँ पे याद कर लीजिए जसुमनी। देखिए अब मैं आपको समझा रहा हूँ कैसे आप छायावाद के कविता का याद, कवि के याद नाम याद कर सकते हैं। जैसे आपका हो जाएगा जयशंकर प्रसाद, ठीक है, देखो आया कि नहीं। और इसके बाद सु मतलब सुमित्रा नंदन पंत आपका ये हो जाएगा। इसके बाद देखो क्या होगा आपका, माँ से महादेवी वर्मा और यहाँ पे नी से सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो देखो बच्चों यहाँ पे इस सूत्र से आपका महादेवी मतलब यानी कि आपका छायावाद के सारे कवियों के नाम याद हो गए, ठीक है। तो आपको जसमनी याद करके रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, कैमरे में बंद अपाहिज कविता में व्यंग किस पर था, ठीक है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर नौ में लेखक ने बच्चों को टोली किस नाम से पुकारा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दस, प्रातः नभ या बहुत नीला शंख जैसे कौन सा अलंकार है, तो आपको इसमें देखना है और इसमें बहुत अच्छे तरीके से आपको आंसर करना है, ठीक है। अनुप्रास मतलब होता है जब वहां पे आपका वर्ण की आवृत्ति हो और यहाँ पे यमक आपका शब्द की आवृत्ति हो। उपमा मतलब आपका सासी सम, आपका उपमेय में उपमान का क्या हो यहाँ पे तुलना की जाती है। श्लेष यानी आपका होता है इसमें चिपका हुआ। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, आओ मेरे शेर कौन सी शब्द शक्ति आपको बताना है इसमें, तो आपका अभिधा होगा, लक्षणा होगा या फिर आपका व्यंजना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन बारहवां क्वेश्चन देख लीजिए, जैनेन्द्र कुमार भारत सरकार द्वारा दिया गया प्रमुख पुरस्कार कौन सा है, आंसर आपको करना है। और यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, भक्तिन महादेवी वर्मा का है, तो बिल्कुल आपको इसमें क्या है आपका रेखा चित्र है या फिर कहानी है, निबंध है या फिर आलोचना है, आपको ये बताना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह में आपको सिल्वर वेडिंग कहानी के कथा या कथानायक कौन है, आपको ये बताना है। और यहाँ पे जूझ पाठ के अनुसार लेखक क्यों पढ़ना चाहता है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर सोलह, एक अच्छे पत्र की दो विशेषताएं आपको लिखना है, ठीक है। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे सत्रहवां क्या दिया है, निम्न में से कौन सा अंग्रेजी शब्दों के आपको अर्थ बजट का लिखना है और यहाँ पे शब्दों के अर्थ करना है। बजट यानी क्या होता है आपका यहाँ पे जो होता है, और प्रोजेक्ट आपका यहाँ पे हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह, सहज स्वीकारा है कविता मुक्तिबोध के किस काव्य संग्रह से लिया गया है। उन्नीसवां क्वेश्चन, भक्ति का विवाह किस उम्र में और कहाँ हुआ। इसमें आपको निम्न में से किन्हीं सात प्रश्नों के उत्तर आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। कहाँ से, बीस से लेकर आगे क्वेश्चन। तो देखिए बीसवां क्वेश्चन आपको बताना है, पतंग कविता में डाल का लचीला वह कौन किसका बताया गया है। इक्कीसवां क्वेश्चन, बात सीधी थी पर कविता के आधार पर भाषा को सहूलियत बरतने को स्पष्ट कीजिए। बाईसवां नंबर, कैमरे में बंद अपाहिज कविता का आपको मूल भाव। तेईसवां क्वेश्चन, गजानन माधव मुक्तिबोध बोध की प्रमुख दो कविता संग्रह के नाम लिखना है। चौबीसवां क्वेश्चन, ढोलक की आवाज को पूरे गांव पर क्या असर होता था, ठीक है। इसके बाद ये आपके सारे क्वेश्चन देख लीजिए फटाफट, ठीक है। यहाँ पे आपको श्लेष अलंकार को आपको यहाँ पे उदाहरण सहित आपको परिभाषा लिखना है। तो बच्चों जैसा कि आप जानते हो श्लेष अलंकार मतलब होता है उसमें यहाँ पे चिपका हुआ। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में क्या लिखा है, श्लेष अलंकार की परिभाषा और उसमें आपको उदाहरण सहित यहाँ पे लिखना है। तो श्लेष मतलब क्या होता है, चिपका हुआ होता है। तो देखो आपका रहीमन पानी रखिए बिन पानी सब सुन, पानी गए न उबरे मोती मानस चून, इन तीनों शब्द में अलग अलग अर्थ चिपके हुए हैं, आपको ये बताना है, ठीक है। तो देखो आपका ये क्वेश्चन हो जाएगा, है ना।
तो आपको इसे याद कर लेना है। इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्या दिया है, सत्ताईसवां क्वेश्चन देख लीजिए। आपको काले मेघ पानी से संस्मरण में किसका सुंदर चित्रण किया गया है आपको ये बताना है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, किशन दा की कौन सी छवि यशोधरा बाबू के मन में बसी थी। उनतीसवां क्वेश्चन, पाठशाला भेजने के लिए लेखक के दादा ने उसमें क्या क्या काम लिए, आपको ये करना है। इसके बाद आपको सप्रसंग व्याख्या करना है, देख लीजिए क्वेश्चन। और यहाँ पे आपको अथवा जल्दी से क्वेश्चन तैयार कर लीजिएगा जहां भी आपका पेपर जिस जिले में आपका नहीं हुआ है, और कमेंट करो कि आप किस किस जिले के छात्र हैं। और यहाँ पे इकतीसवां क्वेश्चन आपका ये लिखा गया है आपको। इसके बाद आपका यहाँ पे अथवा सहित क्वेश्चन है। बत्तीसवां क्वेश्चन में आपको यहाँ पे निबंध लिखना है। तो निबंध आप बहुत अच्छे तरीके से कोरोना एक महामारी के बारे में लिख दो बच्चों, बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे और पेपर में आप टॉप करोगे, 48 में से 48 नंबर लेकर आओगे। तो ये आपका पेपर रहा। तो आपने पेपर आई होप ये देख लिया है। वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को दिल से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आपको हर वीडियो को सबसे पहले नोटिफिकेशन आगे के वीडियो के मिलने वाले हैं, आपके जो पेपर होने वाले हैं, ठीक है, जिससे आपका बहुत ज़्यादा यहाँ पे हेल्प हो सके। तो जय हिंद, जय भारत बच्चों, यहाँ पे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।